मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से ख़णा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ आठवा नियम है, इसका बिल्कुल उल्टा है आठवा नियम ये है कि रात को जबी भी खाना खाएं तो दो घंटे तक आराम नहीं करना दुबहर को खाना खाते ही आराम करना, रात को कभी भी खाना खाके दो घंटे बाद ही आराम करना अब आम बोलेंगे रात का क्या है, रात की बात ऐसी है कि सूरी चला गया, चंद्रमा आ गया आप सबी जानते हैं कि चंद्रमा सीधल है चंद्रमा सीधल है तो शरीर भी सीधल है और शरीर सीधल है तो blood pressure low है और जब low BP होता है तो काम ही करना चाहिए आराम करेंगे तो फिर तकलिफ आएगी हर्ट हूँ किसी भी डॉक्टर से अगर एक journal knowledge के लिए बात करेंगे high BP में क्या करूँ तो वो बुलेगा आराम करो low BP में क्या करोँ तो तुरंत कहेगा काम करो तो low BP होता है रात को खाना खाने के बात तो हम थोड़ा आराम करें सबसे अच्छा काम क्या है आयुवेट में कहा गया है रात को खाने के बात सबसे अच्छा काम है टहलना walking कितना टहलना कम से कम 500 कदम गिन करना अधिक से अधिक 1000 कदम 500 तो कम से कम तो आप जो morning walk करते हैं मेरा एक छोटा सा suggestion है कि evening walk शुरू करें morning walk की जगे evening walk शुरू करें खाने के बाद बले गली में कर लीजे अधेरा है लाइट नहीं है तो छट पर कर लीजे आपके पिछवाड़ी में कर लीजे गिनके आपको 500 कदम चलना जिन दिए आपकी इतने आराम से कटेगी शाम को खाने के बाद जो evening walk कर ले 500 कदम 1000 कदम इतने आराम से कटेगी कि आप सोच नहीं पाईगे morning walk के लिए मैं क्यों मना कर रहा हूँ morning walk के लिए इसलिए मना कर रहा हूँ कि भारत में सवेरे सवेरे हम जब सोकर उठते हैं तो शरीर में बाद का प्रकॉप होता है बाद वायू और walk करेंगे दोड़ेंगे भागेंगे exercise करेंगे तो वायू और बढ़ता है तो वायू का प्रकॉप है जो मैंने आप से थोड़ी देर पह लेका 80 रोगों का कारण होता है इसलिए भारत के आयुर्वेद शास्तर में कहा गया है कि सुबह के समय में आराम से बैट कर योग करें प्राणायाम करें जिसमें दोड़ भाग जाजा ना हो और रात को खाने के बाद आप थोड़ा चाहें तो दोड़ भाग करें वाकिंग करें फास्ट वाकिंग करें बिट्स वाकिंग करें मीडियम स्पेस में करें, मीडियम स्पेस में करें, जैसे करें, वॉकिंग रात को, कम से कम हजार को, दुपहर को खाने के बाद आराम, और रात को खाने के बाद थोड़ी देर वॉकिंग, और फिर थोड़ा कुछ दरुदर का काम, कुछ रीडिंग, कुछ इस्टडी, दो घं झाल झाल झाल